बचपन में याद कर पाएगा। नहीं तो कई लोग ऐसा विचार करते हैं, महाराज भजन बुढ़ापा में करेंगे। अरे नहीं भाई, अब जिनका बुढ़ापा हो गया देख लो महाराज, कई कई गले में ताश खेलते हैं, कई कई गले में तो बैठ बैठ गप मारते हैं, कई कई गले में बीड़ी सिगरेट धुआं उड़ाते हैं, लेकिन भजन कितना करते हैं। तो कहना मतलब क्या है कि जैसे हमारे स्वामी जी महाराज सुनाया करते हैं, क्या सुनाते हैं? ये जैसे मकान है, अगर इसकी नींव पक्की होगी तो मकान भी मजबूत होगा। ऐसे ही अपना जीवन का नींव क्या बचपना है। और जितने भी संत महात्मा हुए उनका आप बचपना देखो महाराज, बचपन से ही भगवान में लग गए तो संत बड़े विलक्षण विचित्र हो गए। आपने नारद जी महाराज के बारे में सुना ही होगा। नारद जी महाराज छोटी अवस्था में भगवान के भजन में लगे हुए थे महाराज। अब तो छोटी अवस्था में नारद जी की मां चली गई। अब तो किसी की मां चली जाए तो रोना तो होता ही है, पर नारद जी महाराज तो खुश हो गए, अच्छा हुआ खूब भजन। पर इसका मतलब ये नहीं कि अपने को राजी होना माँ बाप से, ना नहीं राजी नहीं होना, वो तो संत है भाई, और अपने को तो माँ बाप की जरूरत है ही है, क्योंकि अगर माँ बाप नहीं होते तो बताओ आज हम आप ये सब यहाँ थोड़ी होते हैं। मूल में तो माँ बाप है। इसलिए कहते हैं तुम भूलना सब कुछ मगर माँ बाप को मत भूलना। और आजकल माँ बाप को भूलना पर दुनिया को नहीं भूलना, ये हो रहा आजकल। तो कम से कम कम से कम अपना जीवन ऐसा होना चाहिए ताकि अपने द्वारा दूसरों को लोग शिक्षा दे और दूसरे लोग क्या नाम शिक्षा लेवे। जैसे आप लोग satsang में आते हो तो आपके घर में जो परिवार लोग हैं वो क्या सोचते हैं पता है? अरे कुछ भी हो कम से कम कम से कम मैं तो नहीं करूं, मैं तो नहीं जाऊं, ये तो जा रहे, ये तो कर रहे, जाने तो कोई मना नहीं करता। तो ऐसे ही अपना जीवन, क्योंकि उनको पता है सबको satsang में जा रहे हैं, तो कम से कम कम से कम और अपना जीवन भी ऐसा होना चाहिए। देखो अपना मीराबाई देखो, कर्माबाई देखो, गोपियां देखो, रात दिन काम करती हुई भी सब ठाकुर जी का ध्यान करते हैं। इसलिए संतों ने कहा काम करते हुए साथ ही साथ भगवान को नहीं भूलना चाहिए। इसलिए हमारे स्वामी जी महाराज बोलते थे क्या, थोड़ी थोड़ी देर में हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। बोलो सब मेरे पीछे, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं।
मैं आपको भूलूं नहीं।
हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं।
हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं।
स्पष्ट कहा स्वामी जी महाराज बोले आपको साधन कोई भी नहीं आता करना, कोई बात नहीं, पर थोड़ी थोड़ी देर में हे नाथ, हे मेरे नाथ ऐसे पुकारते रहो तो महाराज आपका बेड़ा पार है। स्पष्ट कहा। अरे भगवान ऐसी है, मैंने कल चर्चा करी ना, केवल खुश हो जाए महाराज। भगवान ऐसी है, केवल याद करने मात्र से खुश हो जाते हैं।